टॉपिक है लवक प्लास्टिड। नाइन नंबर टॉपिक है कंपटीशन के एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक लवक। सबसे पहले बात करते हैं कि इसकी डिस्कवरी किसने, किस वैज्ञानिक के द्वारा की गई। इसकी खोज की गई थी हैकल नामक वैज्ञानिक के द्वारा। किस वैज्ञानिक के द्वारा? हैकल नामक वैज्ञानिक के द्वारा। केवल पादपों में पाए जाते हैं ये लवक होते हैं जो केवल पादपों में पाए जाते हैं। लवक केवल पादपों में पाए जाते हैं, जंतुओं में एब्सेंट होते हैं। ये बात इंपॉर्टेंट है कि केवल पादप प्लांट्स जो होते हैं उनमें लवक पाए जाते हैं। लवक कितने प्रकार के होते हैं? लवक प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? वर्णी लवक, क्रोमोप्लास्ट इंग्लिश में बोलते हैं, अवर्णी लवक उसको इंग्लिश में बोलते हैं ल्यूकोप्लास्ट, और हरित लवक इसको बोलते हैं इंग्लिश में क्लोरोप्लास्ट। अब बात करते हैं, और जो क्लोरोप्लास्ट है वो पत्तियों में पाया जाता है। अब बात करते हैं अवर्णी लवक की। अवर्णी लवक क्या होते हैं? तो अवर्णी लवक इनका कार्य होता है खाद्य संग्रहण, यानी फूड का स्टोरेज करते हैं। जो अवर्णी लवक हैं वो फूड का स्टोरेज करते हैं। फूड स्टोरेज उन भागों में पाए जाते हैं। ये कहाँ पाए जाते हैं? जो अवर्णी लवक होते हैं उन भागों में पाए जाते हैं जो कि प्रकाश से वंचित रहते हैं। जहाँ प्रकाश नहीं पहुँच पाता है उन भागों में अवर्णी लवक पाए जाते हैं, जैसे कि जड़। अब जड़ क्या है? भूमि के अंदर धसी हुई रहती है तो उनमें प्रकाश नहीं पहुंचेगा जमीन के अंदर, तो वहाँ क्या है? अवर्णी लवक पाए जाते हैं। और आपको पता है कि भोजन संग्रहण जड़ के अंदर ही होता है। बीज, बीज के अंदर और भूमिगत तना, भूमिगत तना, यहाँ अवर्णी लवक पाए जाते हैं। अब पूछा है कि अवर्णी लवक कितने प्रकार के होते हैं, तो अवर्णी लवक जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? प्रोटीनोप्लास्ट, इलियोप्लास्ट, एमाइलोप्लास्ट। तो इलियोप्लास्ट में तो वसा का संग्रहण होता है। किसका संग्रहण होता है? वसा का संग्रहण। और एमाइलोप्लास्ट में कार्बोहाइड्रेट का संग्रहण होता है। एमाइलोप्लास्ट में कार्बोहाइड्रेट का संग्रहण होता है। ये खाद्य पदार्थ है वसा और कार्बोहाइड्रेट। इसके बाद बात करते हैं वर्णी लवक की। वर्णी लवक हरे रंग को छोड़कर सभी रंगों के लिए उत्तरदायी। जो हरा रंग होता है उस रंग को छोड़कर सभी रंगों के लिए उत्तरदायी कौन सा लवक होता है? वर्णी, वर्णी लवक होता है। हरे रंग को छोड़कर सभी रंगों के लिए उत्तरदायी कौन सा लवक है? वर्णी लवक। और हरे रंग के लिए हरित लवक है। फूलों व फलों को रंग प्रदान करने वाला लवक कौन सा है? प्लास्टिड कौन सा है? वर्णी लवक। वर्णी लवक कोशिकांग है। वर्णी लवक जो है वो कोशिकांग है। अब देखते हैं फलों व फूलों का रंग। फलों व फूलों का रंग किसके कारण होता है? ये आपके वर्णक दिए हुए हैं। फलों एवं फूलों का रंग, इसमें वर्णक है आपके जेंथोफिल, कैरोटीन और एंटीन, एंटीनोसाइन, एक मिनट, एंटीनोसाइनिन।
एंटीनोसाइनिन। ये आपके वर्णक दिए हुए हैं, जेंथोफिल, एंटीनोसाइनिन, कैरो, कैरोटीन। तो ए एंटोनी, एंटोनोसाइनिन क्या है कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या प्रेजेंट होता है? तो रेस्पॉन्सिबल फॉर ब्लू एंड बैंगनी रंग के लिए ये क्या है कि कौन सा वर्णक उपस्थित होता है, किसकी उपस्थिति के कारण ब्लू एवं बैंगनी रंग प्रदान करता है? एंटोनोसाइनिन वर्णक के कारण। रिक्तिका में पाया जाता है, रिक्तिका जो कोशिका के अंदर रिक्तिका पाई जाती है उसके अंदर एंटोनोसाइनिन वर्णक पाया जाता है, जो कि ब्लू और बैंगनी रंग के लिए उत्तरदायी है। और जेंथोफिल जो वर्णक है वो पीले रंग का होता है। अब कैरोटीन है वो लाल और नारंगी रंग के लिए उत्तरदायी होता है। ये तो फलों व फूलों के रंग प्रदान करने के लिए क्या हो गए, आपके वर्णक हो गए। अब बात करते हैं नीचे वर्णी लवक की, कि टमाटर का जो लाल रंग होता है, टमाटर का जो लाल रंग होता है किस लवक के कारण होता है? तो टमाटर का लाल रंग वर्णी लवक लाइकोपीन के द्वारा होता है लाल रंग। और चुकंदर का जो रंग होता है वो बीटेनिन के कारण होता है। और गाजर का लाल रंग कैरोटीन के कारण होता है। ये आपके वर्ण के रंग प्रदान करते हैं वर्णी लवक। और मूली में कड़वापन किसके कारण होता है? आइसोसाइनेट के कारण होता है। ये एक एक नंबर के क्वेश्चन कंपटीशन के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको पीडीएफ भेज देंगे टेलीग्राम चैनल पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जुड़ सकते हैं। मूली में कड़वापन आइसोसाइनेट के कारण। और इसके बाद मिर्च में तीखापन, जैसे मिर्च आप खाते हैं तो उसमें जो तीखी होती है वो किसके कारण होता है? कैप्सेनिन वर्णक के कारण। किस कारण के, किसके कारण? कैप्सेनिन वर्णक के कारण। और इसके बाद लौंग की बात करते हैं, लौंग की यूजिनॉल दर्द निवारक, ये क्या है? यूजिनॉल है वो दर्द निवारक के लिए काम में आता है। और अदरक का विशिष्ट स्वाद किस वर्णक के कारण होता है? जिंजीबरीन वर्णक के कारण। किस वर्णक के कारण? जिंजीबरीन वर्णक के कारण। इसके बाद हल्दी की बात करते हैं तो हल्दी कुकुर को कुरकमिन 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 वर्णक के कारण हल्दी का रंग पीला होता है। और इसके वैज्ञानिक वैज्ञानिक नाम जो साइंटिफिक नेम है हल्दी का वो होता है कुरकुमा लोंगा, कुरकुमा लोंगा ये साइंटिफिक नेम है। जो इंपॉर्टेंट है वही बताया जाएगा। कंपटीशन एग्जाम के लिए परफेक्ट नोट्स बनाए गए हैं, यहाँ से कहीं बाहर आपका कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। अब लहसुन की बात करते हैं कि लहसुन का जो लहसुन में तीखी जो महक होती है वो इलायसीन वर्ण के कारण होती है। प्याज व लहसुन की गंध का कारण होता है सल्फर यानी गंधक, गंधक होता है जो इलायसीन में पाया जाता है। और इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट, मांसपेशियों का लाल रंग। मांसपेशियों का जो लाल रंग होता है किसके कारण उपस्थित, किसके कारण होता है? तो मांसपेशियों का लाल रंग मायोग्लोबिन, मायोग्लोबिन के कारण होता है, जो एक लोह तत्व पाया जाता है जिसमें। और सीप घोंघा ऑक्टोपस का नीला रंग, सीप घोंघा ऑक्टोपस का नीला रंग हीमोसाइसिन, हीमोसाइसिन जिसमें तांबा प्रेजेंट होता है, हीमोसाइसिन के कारण नीला रंग किसका होता है? सीप घोंघा ऑक्टोपस का।
इसके बाद मानव मानव का जो ब्लड होता है उसका लाल रंग किसके कारण होता है? हीमोग्लोबिन वर्णक के कारण होता है। ये एक लोह तत्व है, लोह तत्व इसमें उपस्थित होता है हीमोग्लोबिन में, और तांबा तत्व जो है वो हीमोसाइनिन में उपस्थित होता है। इसके बाद मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम की उपस्थिति के कारण होता है, यूरोक्रोम की उपस्थिति के कारण होता है। और मल का भूरा रंग, मल का भूरा रंग किसके कारण होता है? स्टरकोबिलिन, स्टरकोबिलिन के कारण होता है। ये इंपॉर्टेंट है, एक ही नंबर के क्वेश्चन पूछ लेते हैं। अब आपकी बात करते हैं पीलिया में त्वचा का पीला रंग किस किस वर्ण के कारण होता है? तो आपका आंसर जाना चाहिए बिलीरुबिन के वर्ण के कारण होता है। और त्वचा यानी बाल का रंग, त्वचा का रंग, जैसे कईयों की त्वचा गोरी होती है, कईयों की काली होती है, तो वो किस किस वर्णक के कारण होता है? किसी में मेलेनिन ज़्यादा होगा तो उसकी त्वचा काली होगी, तो मेलेनिन वर्णक के कारण। कोई ज़्यादा गोरा है तो उसमें मेलेनिन की कमी है। ये वर्णक त्वचा का निर्धारण करते हैं कलर का। इसके बाद बात करते हैं हरित लवक की, थर्ड नंबर है हरित लवक। ये क्या है? वर्णक की उपस्थिति हरित लवक से ही बताई गई है, क्योंकि वर्णक जो हरित लवक होता है वो इंपोर्टेंट होता है, तो इसलिए जो प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं उनमें हरित लवक केवल प्लांट्स में ही पाया जाता है, एनिमल्स में हरित लवक नहीं पाया जाता है, इसलिए एनिमल्स में अनुपस्थित होते हैं। और पादपों का रसोई घर किसे कहा जाता है? हरित लवक यानी क्लोरोप्लास्ट को कहा जाता है। प्रकाश संश्लेषण का केंद्र हरित लवक है, प्रकाश संश्लेषण का केंद्र हरित लवक। इसमें पर्ण हरित पाया जाता है, क्लोरोफिल पाया जाता है। पत्तियों का हरा रंग किसके कारण? क्लोरोफिल वर्णक के कारण। किसके कारण? क्लोरोफिल के कारण। और इंपोर्टेंट बात यह है कि इसमें मैग्नीशियम तत्व पाया जाता है। जो हरित लवक है, पर्ण हरित क्लोरोफिल है, जिसमें मैग्नीशियम तत्व पाया जाता है। इस पर्ण हरित के निर्माण में, इस पर्ण हरित के निर्माण में यानी क्लोरोफिल के निर्माण में लोहा व तांबा, आयरन व कॉपर की रिक्वायर होती है। आयरन व कॉपर की क्या होती है? रिक्वायर होती है। इसके बाद नेक्स्ट अपन बात करते हैं नोट में। नोट में आपकी बात है कि मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर की कमी से हारी महीनता, हारी माहीनता, क्लोरोसिस, क्लोरोसिस बोलते हैं इंग्लिश में, हारी माहीनता रोग हो जाता है। और हारी माहीनता रोग के अंतर्गत क्या होता है कि जो पत्तियां होती हैं वो पीली पड़ जाती हैं और झड़ने लगती हैं, तो इस रोग को हारी मान्यता रोग कहते हैं। वो किसकी कमी से कारण होता है? मैग्नीशियम, फेरा जो आयरन और कॉपर की कमी के कारण क्या होता है? हारी मान्यता प्लांट्स में हारी मान्यता का रोग उत्पन्न हो जाता है, जिससे पत्तियां पीली पड़ जाती हैं। अब पादपों को अंधेरे में रखने पर, पादपों को अंधेरे में रखने पर पत्तियां पीली पड़ जाती हैं। जैसे घरों के अंदर कई जो अपन पेड़ पौधे लाते हैं, घरों के अंदर कई दिनों तक रखते हैं तो उनकी पत्तियां क्या पड़ जाती हैं? येलो कलर की पड़ जाती हैं। तो इस रोग को क्या कहते हैं? पंडुरता रोग कहते हैं, पंडुरता रोग कहते हैं। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट प्रकाश संश्लेषण की।
फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेसिस यहाँ कॉमन सी बात है कि प्रकाश और संश्लेषण, प्रकाश की उपस्थिति में हो रहा है प्रकाश संश्लेषण, तो प्रकाश का अध्ययन क्या कहलाता है? स्टडी ऑफ लाइट, तो फोटोलॉजी कहलाता है। फोटो का अध्ययन, फोटो माने प्रकाश होता है। इस क्रिया द्वारा, इस क्रिया द्वारा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा शैवाल यानी एल्गी और हरे पादप अपना भोजन बनाते हैं। ये कौन कौन बनाते हैं? शैवाल और हरे पादप। इसके बाद इसलिए ये स्वपोषी होते हैं, ऑटोट्रॉपिक होते हैं। इसके बाद बात करते हैं चार आवश्यक कारक होते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के लिए, वो कौन कौन से होते हैं? चार आवश्यक कारक, प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, हरित लवक यानी क्लोरोफिल, ये से रसोई कहा जाता है, ये आपको पहले ही बता दिया था। अब इसकी क्रिया देख लेते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस किस प्रकार होती है। जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है उसमें एच टू ओ यानी जल और कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू और एनर्जी जो कि लाइट से प्राप्त होती है, प्रकाश से प्राप्त होती है। तो ये देखो प्लांट्स के अंदर एच टू ओ उपस्थित होता है जो कि जड़ के द्वारा, जो जल होता है जड़ के द्वारा पत्तियों तक पहुंचाया जाता है, और सी ओ टू मानव के द्वारा छोड़ी जाती है, वो सी ओ टू ये ग्रहण करते हैं। और जो प्रकाश की एनर्जी है वो कार्य आती है जल के अणुओं को तोड़ने में। जो प्रकाश की एनर्जी है जल के अणुओं को तोड़ने में काम में आती है। तो ये दोनों जल के अणु टूटेंगे और सी ओ टू क्रिया करेगा तो क्या बनेगा? क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोफिल की उपस्थिति में क्लोरोप्लास्ट क्रिया होगी तो उससे क्या गया ग्लूकोज यानी भोजन बनेगा और O two, और यह O2 जल, यह O2 जो जल बाष्प होती है, जो पादप बाष्पोत्सर्जन की क्रिया करते हैं उसके अंदर ये O2 निकल जाती है, और उसके अंदर ये O2 निकल जाती है, तो क्या बता अपना ग्लूकोज भोजन बचा। इसके बाद बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण श्वसन के विपरीत क्रिया है, यानी प्रकाश संश्लेषण में CO2 को ग्रहण पादपों के द्वारा किया जाता है और जो श्वसन है उसमें जो CO2 छोड़ी जाती है, यानी उसमें ऑक्सीजन को ग्रहण किया जाता है। अब बात करते हैं इसकी प्रकाश संश्लेषण का गुणांक। प्रकाश संश्लेषण का गुणांक क्या होता है? तो प्रकाश संश्लेषण का गुणांक निकालने के लिए पहले ऑक्सीजन की मात्रा और फिर CO2 की मात्रा को ऊपर नीचे करते हैं। तो O2 की मात्रा उस क्रिया में आपने अभी जो रिएक्शन देखी उसमें O2 कितने प्रेजेंट थे, तो O2 present थे 6 और CO2 कितने प्रेजेंट थे, 6 ही CO2 present थे, यानी O2 और CO2 की मात्रा बराबर थी। तो इसका परसेंटाइल यानी गुणांक कितना हो गया, एक हो गया। प्रकाश संश्लेषण गुणांक कितना हो गया, एक हो गया। कितना हो गया, एक हो गया। इसके बाद बात करते हैं एक अपचय निर्माणकारी क्रिया है। ये प्रकाश संश्लेषण जो क्रिया है अपचय निर्माणकारी क्रिया है, क्योंकि इसमें छोटे अणु, छोटे अणु मिलते हैं और एक बड़ा अणु का निर्माण करते हैं, जैसे सी ओ एच टू ओ और सी ओ टू, जिनके द्वारा एक ग्लूकोज के बड़े अणु का निर्माण हुआ था, इसलिए यह उपचय निर्माणकारी क्रिया है, उपचय निर्माणकारी क्रिया है। इसके बाद बात करते हैं अपन इसमें फोटो एनर्जी, जो फोटो एनर्जी होती है, प्रकाश ऊर्जा होती है, वो रासायनिक ऊर्जा में चेंज हो जाती है, चेंज होती है। क्योंकि आपको बता दूँ कि प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में चेंज किया था, यानी प्लांट के अंदर जो रासायनिक मिले थे, केमिकल हुई थी, केमिकल रिएक्शन, जिसके द्वारा केमिकल एनर्जी में चेंज हो गई, फोटो एनर्जी। इसके बाद बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जल का क्या होता है? ऑक्सीकरण। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जल का ऑक्सीकरण होता है, यानी H2 निकलती है, तो इसे बोलते हैं ऑक्सीकरण। और अपचयन में CO2 जुड़ती है, O2 जुड़ती है, तो CO2 का क्या होता है? अपचयन होता है। इसके बाद नोट है कि अधिकतम मैक्सिमम जो क्रिया प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होगी वो किस प्रकार में होती है। जैसे विवग्रो विवग्योर होते हैं, आपके प्रकाश के रंग होते हैं, उनमें कौन से रंग में प्रकाश की क्रिया अधिकतम होगी? तो लाल और नीले रंग में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया अधिकतम होगी और न्यूनतम होगी हरा और बैंगनी रंग के अंदर। हरा और बैंगनी रंग के अंदर आपकी जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, जो प्रकाश के रंग हैं, उनमें न्यूनतम होगी। इसके बाद बात करते हैं कि इस क्रिया में, इस क्रिया में जैव भार में वृद्धि होती है। जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है उसके जैव भार में वृद्धि होती है, क्योंकि उससे भोजन बनता है, तो कॉमन सी बात है, जैव भार तो बढ़ेगा, बायोमास तो बढ़ेगा। इसके बाद प्रकाश संश्लेषण कितने प्रकार का होता है, अब ये बता रहे हैं प्रकाश संश्लेषण दो प्रकार का होता है, यानी प्रकाशिक क्रिया और अप्रकाशिक क्रिया। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया दो प्रकार से होती है, प्रकाश की उपस्थिति में और प्रकाश की अनुपस्थिति में। और प्रकाश की उपस्थिति में जो क्रिया होती है उसे हील रिएक्शन कहते हैं, यानी ग्रेना, जो माइटोकॉन्ड्रिया का भाग है ग्रेना, उसके अंदर, उसके अंतर्गत ये क्या है, प्रकाशिक फोटो रिएक्शन होती है। और स्ट्रोमा भाग में, माइटोकॉन्ड्रिया के स्ट्रोमा भाग में कौन सी अप्रकाशिक यानी डार्क रिएक्शन होती है। ये आपके नीचे ये डायग्राम दिया है, शॉर्टली डायग्राम बनाया गया है आपको समझाने के लिए। ये थैलेकोइड, थैलेकोइड संरचना है, ये डीएनए है, माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना है ये पूरी, ये माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना है पूरी। अब इसमें ये तो डीएनए हो गया, ये स्ट्रोमा, ये पर्णहरित, ये ग्रेना। तो ग्रेना भाग में तो क्या हो रही है, प्रकाशिक संश्लेषण, और स्ट्रोमा भाग में क्या हो रही है, डार्क रिएक्शन। इसके बाद बात करते हैं प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या होती है। प्रकाश संश्लेषण की इकाई होती है क्वांटासोम, यानी क्वांटासोम में कितने अणु उपस्थित होते हैं, 230 अणु फोटोन के उपस्थित होते हैं। तो इकाई क्या हो गई, क्वांटासोम। एक फोटोन में 230 अणु होते हैं क्वांटासोम के। तो प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्वांटासोम, एक नंबर का क्वेश्चन पूछ ले तो क्या होगा, क्वांटासोम होगा। इस क्रिया में पादप CO2 ग्रहण करते हैं, O2 को बाहर निकालते हैं। ये तो आपको सबको पता होगा कि हम O2 को ग्रहण करते हैं, लेकिन पादप O2 को बाहर निकालते हैं। और इस क्रिया में श्वसन की अपेक्षा 10 गुना ज़्यादा होती है। यह क्रिया श्वसन की अपेक्षा 10 गुना ज़्यादा होती है और पीपल जैसे जो वृक्ष है उसमें 22 गुना अधिक होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया पीपल जैसे वृक्ष में 22 गुना अधिक होती है। इसके बाद बात करते हैं श्वसन में हमेशा, श्वसन में हमेशा O2 ग्रहण की जाती है और CO2 को बाहर निकलती है। श्वसन की क्रिया में O2 को हमेशा ग्रहण किया जाता है और CO2 को बाहर निकाला जाता है, यानी ये उसमें डिफरेंट है प्रकाश संश्लेषण और श्वसन के अंदर, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस के अंदर। श्वसन पादप तथा जंतु सब सजीव करते हैं और जो केवल प्रकाश संश्लेषण है वो केवल जंतु ही कर, जंतु नहीं प्लांट ही करते हैं। पादपों में श्वसन दिन और रात दो, दिन और रात दोनों वक्त करते हैं। पादपों में श्वसन दिन और रात दोनों समय होता है। पौधे रात्रि में O2 लेते हैं, रात्रि के समय उल्टा हो जाता है और CO2 बाहर निकालते हैं। जो नाइट होती है उसमें O2 को तो लेते हैं और CO2 को बाहर निकालते हैं प्लांट्स रात्रि में, और दिन में O2 लेते हैं और CO2 को भी लेते हैं, CO2 भी लेते हैं और O2 भी लेते हैं दिन के समय, और O2 निकालते हैं और CO2 भी निकालते हैं। तो ये कॉमन सी बात हो गई आपके फोटोसिंथेसिस की और रेस्पिरेशन की। तो thank you so much watching for this video, like comment share and subscribe करना ना भूलें। आगे हम बात करेंगे केंद्र की, very very important question topic है, कंपटीशन एग्जाम के लिए यहाँ आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you.